हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का मेरे YouTube channel Sri art gallery में। दोस्तों, आज के इस टॉपिक में मैं आप सभी लोगों के समक्ष भारत के प्रसिद्ध आधुनिक कलाकारों के महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत करूंगा। दोस्तों, इसके पहले के टॉपिक में हम लोग भारत के प्रसिद्ध आधुनिक कलाकारों के बारे में टॉपिक वाइज पढ़े थे और तमाम उन भारतीय कलाकारों के परिप्रेक्ष्य में इम्पोर्टेंट पॉइंटों को हम लोग कवर किए थे। जो भी कैंडिडेट उस वीडियो को नहीं देखे हैं, प्लीज़ उस वीडियो को देखें, उसके बाद इस क्वेश्चनों को आप लोग सॉल्व करें। इस वीडियो में उन्हीं तमाम भारतीय कलाकारों से रिलेटेड एग्जाम में पुटअप होने वाले तमाम क्वेश्चनों को आज के इस वीडियो में हम लोग सॉल्व करेंगे। ये सारे क्वेश्चन आप लोगों के विगत माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड और अदर एग्जामों में ये क्वेश्चन पुटअप हुए हैं, तो आप लोग केयरफुली इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, आइए शुरू करते हैं आज के इम्पोर्टेंट टॉपिक को। सर्वप्रथम आप लोगों के समक्ष जो मैंने एक क्वेश्चन प्रोवाइड किया था पिछली वीडियो में, उसका आंसर आप लोगों से कमेंट बॉक्स में देने के लिए कहा था। तमाम कैंडिडेटों ने अच्छा प्रयास किया और तमाम लोगों ने इसे गलत किया। तो आइए जान लेते हैं सर्वप्रथम कि उस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। क्वेश्चन था कि एम एफ हुसैन की पहली फिल्म की शूटिंग किस राज्य में हुआ था। दोस्तों, जब मैंने आप लोगों को एम एफ हुसैन के बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट शेयर किया था तो उस समय मैंने आप लोगों को बताया था कि एम एफ हुसैन की पहली जो फिल्म थी through the eyes of a painter, और इस फिल्म की एम एफ हुसैन ने कहाँ पर शूटिंग किया था। तो आप सभी लोगों को बताना चाहते हैं कि through the eyes of a painter की जो शूटिंग हुई थी वह राजस्थान का प्रमुख स्थान बूंदी का क्षेत्र था। तो आप लोग ध्यान दीजिएगा, अब गलती मत करिएगा। तो क्वेश्चन नंबर उसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा राजस्थान। दोस्तों, आज के जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चनों का सेट मैंने तैयार किया है उनमें सर्वप्रथम आधुनिक भारत के प्रसिद्ध कलाकार मंजीत बाबा के उन तमाम क्वेश्चनों को हम लोग देखेंगे जो कि विगत माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के TGT PGT exam में आए हुए हैं। ये क्वेश्चन आप लोगों से गलत नहीं होने चाहिए क्योंकि ये विगत परीक्षाओं में इनसे रिलेटेड क्वेश्चन पुटअप किए गए हैं। आइए देखते हैं उन तमाम इम्पॉर्टेंट क्वेश्चनों को। दोस्तों, आज का हमारा पहला क्वेश्चन है कि प्रसिद्ध चित्रकार मंजीत बाबा यहाँ से हैं। दोस्तों, ये क्वेश्चन सेम टू सेम 2016 के TGT exam में पुटअप किया गया था। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो फर्स्ट हो जाएगा पंजाब, क्योंकि आप लोगों को जब मैंने इसके पिछली वीडियो में मंजीत बाबा के ऊपर तमाम इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों को शेयर किया तो वहाँ पे मैंने आप लोगों को बताया था कि जो मंजीत बाबा थे इनका जो जन्म होता है वो पटियाला पंजाब में एक प्रसिद्ध शहर थी धुरी और इसी धुरी में एक सिख परिवार में इनका जन्म 1941 एडी को हुआ था। इनके पिता एक लकड़ी के व्यापारी थे और जब इनकी आयु दो वर्ष की थी तभी ये पंजाब से दिल्ली की ओर पलायन करते हैं। तो आप लोगों को मंजीत बाबा के बारे में इसके पहले की वीडियो में बताया गया था। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो फर्स्ट हो जाएगा। आइए देखते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को। दोस्तों हमारा अगला क्वेश्चन है कि कृष्णा विद डांसिंग काउच प्रसिद्ध कृति है। ये दोस्तों बहुत ही फेमस कृति है और ये कृति भारत के आधुनिक कलाकार मंजीत बाबा की कृतियों में से एक मानी जाती है और अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन पुटअप होता है। तो आप लोग ध्यान दीजिएगा, इसका राइट आंसर टू हो जाएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है कि मंजीत बाबा का प्रिय विषय रहा। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप सभी लोगों को बताना चाहते हैं कि जो मंजीत बाबा थे ये एक प्रसिद्ध कलाकार थे और एक प्रसिद्ध चित्रकार के रूप में इनकी ख्याति प्राप्त है। और आप सभी लोगों को जब मैंने बताया था कि मंजीत बाबा जो थे ये पहाड़ी कलाओं से काफ़ी प्रेरित होकर अपना अंकन किए थे और जब भी आप इनके चित्रों को देखेंगे तो उनमें राधा और गोपियों का जो अंकन देखने को मिलता है वो बड़ा मनोहारी दृश्य था। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो थर्ड हो जाएगा, राधा और गोपियाँ। हमारा अगला क्वेश्चन है कि प्रसिद्ध painting इच्छाओं का काला बाग है। दोस्तों ये बहुत ही फेमस कृति है इच्छाओं का काला बाग और ये भारत के प्रसिद्ध कलाकार मंजीत बाबा की कृतियों में से एक मानी जाती है। ध्यान दीजिएगा, तो इसका राइट आंसर फर्स्ट हो जाएगा। दोस्तों ये सारे सीरीज जो मैंने आप लोगों के समझ प्रस्तुत किया ये मंजीत बाबा से रिलेटेड एग्जाम में पुटअप होने वाले ये क्वेश्चन आए हुए थे, उन्हीं सभी लोगों को मैं आप लोगों के समझ प्रस्तुत किया हूँ। मंजीत बाबा से रिलेटेड अगले क्वेश्चन जो पुटअप की गई थी कि वो था कि मंजीत बाबा किस शैली से प्रभावित थे, एक प्रसिद्ध चित्रकार के रूप में ख्याति प्राप्त किए थे और ये कलाकार जो थे ये अति यथार्थवाद से भी प्रभावित थे। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो फोर्थ हो जाएगा। दोस्तों अब हमारे अगले इम्पोर्टेंट भारतीय कलाकार जो हैं वो हैं अमृता शेरगिल और आप सब लोग जानते हैं कि अमृता शेरगिल जो हैं वो भारत की प्रसिद्ध आधुनिक महिला कलाकार के रूप में जानी जाती हैं और इनसे रिलेटेड जो एग्जाम में क्वेश्चन पुटअप किए गए थे उनको हम लोग अब सॉल्व करेंगे। तो आइए देखते हैं उन क्वेश्चनों को।
दोस्तों, अमृता शेरगिल से रिलेटेड जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पुटअप किया गया था 2016 के टीजीटी एग्जाम में, क्वेश्चन था कि हंगेरियन जिप्सी गर्ल किसकी चित्र है, और आप लोगों के समक्ष चार ऑप्शन दिए गए थे। तो दोस्तों, हंगेरियन जिप्सी गर्ल जो प्रसिद्ध कृति है वो अमृता शेरगिल की कृति मानी जाती है और इस कृति को अमृता शेरगिल ने जो निर्मित किया था वो 1932 एडी में निर्मित किया था और ये माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के टीजीटी एग्जाम 2016 में क्वेश्चन पुटअप किया था। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो फर्स्ट हो जाएगा। दोस्तों, हमारा अगला क्वेश्चन है कि अमृता शेरगिल ने अपना स्टूडियो कहाँ बनाया। दोस्तों, जब आप लोगों को मैंने अमृता शेरगिल के बारे में इम्पोर्टेंट पॉइंट शेयर किया था तो वहाँ पर सारी बातें अमृता शेरगिल से रिलेटेड हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो शिमला हो जाएगा। आप सब लोगों को बताना चाहते हैं कि जो अमृता शेरगिल थी इनका जो जन्म होता है वो 1913 ईस्वी में हंगरी की राजधानी बुडापेस्टा में हुआ था और जब ये 1934 ईस्वी में भारत आई थी तब इन्होंने अपना शिमला में अपना स्टूडियो बनाया था उस रमणीक प्लेस पे। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो फोर हो जाएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है कि अमृता शेरगिल की मृत्यु कहाँ हुई थी। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है और ये 2013 के टीजीटी एग्जाम में क्वेश्चन पुटअप किया गया था। दोस्तों, बताना चाहते हैं कि अमृता शेरगिल की जो मृत्यु होती है वो 1941 एडी में, अर्थात 28 वर्ष की आयु में इनकी जो मृत्यु होती है वो लाहौर पाकिस्तान में होती है। तमाम कैंडिडेटों ने इस क्वेश्चन को गलत किया था, तो कृपया आप लोग गलत न करें, ध्यान दीजिएगा। अमृता शेरगिल की जो मृत्यु होती है वो लाहौर पाकिस्तान में हुई थी, तो राइट आंसर थर्ड हो जाएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है कि अमृता शेरगिल का जन्म कहाँ हुआ था। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। दोस्तों, आप सभी लोगों को बताए थे कि अमृता शेरगिल का जो जन्म होता है वो 30 जनवरी 1913 ईस्वी को हंगरी की राजधानी बुडापेस्टा में हुआ था। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो फोर हो जाएगा, हंगरी। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय फ्रीडा कोहलो कही जाती हैं। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट दोस्तों, आप सभी लोगों को सर्वप्रथम यहाँ पे बताना चाहते हैं कि फ्रीडा कोहलो जो थी वो मैक्सिकन की बहुत ही फेमस महिला कलाकार के रूप में जानी जाती हैं और वो विश्वविख्यात कलाकार थीं। दोस्तों, अपनी ज़िंदगी की तमाम पड़ाव को उन्होंने देखा था। वो विकलांग होने के साथ साथ उन्होंने ऐसी ख्याति अर्जित की painting में जो कि दुनिया में बहुत ही विख्यात कलाकार हैं फ्रीडा कोहलो, और ये मैक्सिकन की बहुत ही फेमस कलाकार हैं। उन्हीं से रिलेटेड जो भारतीय फ्रीडा कोहलो को संज्ञा दी जाती है वो भारत की प्रसिद्ध महिला कलाकार अमृता शेरगिल हैं। इस पॉइंट को नोट करिएगा। जब भी एग्जाम में क्वेश्चन पुटअप करे कि भारतीय फ्रीडा कोहलो किसे कहा जाता है तो वो आधुनिक महिला कलाकार अमृता शेरगिल हैं। और फ्रीडा कोहलो वनली पुटअप किया जाए कि फ्रीडा कोहलो कहाँ की कलाकार हैं तो वो मैक्सिकन की प्रसिद्ध महिला कलाकार थी, परंतु उन्हीं के नाम से, उपनाम से भारतीय फ्रीडा कोहलो अमृता शेरगिल को कहा जाता है। आप लोग ध्यान दीजिएगा। दोस्तों अगले हमारे इम्पोर्टेंट भारत के प्रसिद्ध आधुनिक कलाकार सतीश गुजराल हैं और सतीश गुजराल से रिलेटेड जितने भी एग्जाम में क्वेश्चन पुटअप किए गए हैं अब हम लोग बारी-बारी से सॉल्व करेंगे। दोस्तों हमारा पहला सतीश गुजराल से जो क्वेश्चन पुटअप किया जाने वाला था वो था कि विभाजन त्रासदी किसकी प्रसिद्ध कृति है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और ये नेट जेआरएफ के एग्जाम में भी क्वेश्चन पुटअप किया गया है। जो विभाजन त्रासदी थी ये सतीश गुजराल की बहुत ही फेमस कृति मानी जाती है, ध्यान दीजिएगा। तो इसका राइट आंसर थर्ड हो जाएगा। हमारा अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि मोहनजोदाड़ो संस्कृति प्रसिद्ध कृति है। दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट और अक्सर स्टूडेंट कंफ्यूजन करते हैं। आप लोगों को बताना चाहते हैं कि जो मोहनजोदाड़ो संस्कृति है इसको निर्मित किया था भारत के प्रसिद्ध कलाकार सतीश गुजराल ने। यहीं पर आप लोगों को बताना चाहते हैं कि मोहनजोदाड़ो सीरीज जो टॉपिक पर कार्य किए थे वो जतिन दास ने किया था। इस पॉइंट को भी नोट करिएगा। तो मोहनजोदाड़ो संस्कृति और मोहनजोदाड़ो सीरीज ये दोनों डिफरेंट डिफरेंट पेंटिंगें हैं, इस पर भी गौर करिएगा। हमारा अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सतीश गुजराल पे है कि किस कलाकार ने चित्रों में आधुनिक मशीनी यंत्र बिंबों का रहस्यात्मक उल्लेख किया था। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों। दोस्तों जो सतीश गुजराल थे उन्होंने अपने चित्रों में मशीनी यंत्र बिंबों का रहस्यात्मक प्रयोग किया था, अर्थात जो कलाकार थे वो थे सतीश गुजराल। तो इसका राइट आंसर थर्ड हो जाएगा। हमारा अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि किस वर्ष सतीश गुजराल ने अमेरिका में नवतांत्रिक कलाकृतियां लगाई थी। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, भारत के दो ऐसे कलाकार थे जो नवतांत्रिक कलाकार के रूप में जाने जाते हैं। एक हैं संतोष और दूसरे हैं सतीश गुजराल। अगर इनसे रिलेटेड आए तो आप लोग ध्यान दीजिएगा। सतीश गुजराल को भी एक प्रसिद्ध नवतांत्रिक कलाकार के रूप में जाना जाता है। दोस्तों दोस्तों इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो टू हो जाएगा। सतीश गुजराल ने अमेरिका में नवतांत्रिक कलाकृतियां जो प्रदर्शित की थे वो 1975 ईस्वी में, अर्थात 1975 एडी में इन्होंने प्रदर्शित किया था। इस पॉइंट को नोट करिएगा। हमारा अगला इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन सतीश गुजराल पे है, क्वेश्चन है कि डोसोलेशन किसकी प्रसिद्ध कृति है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। जो डोसोलेशन है ये सतीश गुजराल की प्रसिद्ध कृति मानी जाती है। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का राइट आंसर जो हो जाएगा वो फोर हो जाएगा, सतीश गुजराल। दोस्तों हमारे अगले इंपॉर्टेंट भारत के आधुनिक कलाकार एम एफ हुसैन हैं और एम एफ हुसैन से तमाम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बार बार पुटअप की जाती है। दोस्तों आप सभी लोगों को यहाँ पे बताना चाहते हैं कि मैं सारे क्वेश्चनों को पुटअप नहीं किया हूँ, सिर्फ इन इन कलाकारों के पाँच पाँच क्वेश्चनों को मैं आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत किया हूँ। अगर आप लोगों के रिक्वेस्ट होंगे और आप लोगों की आवश्यकता होती तो इनसे रिलेटेड जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं मैं आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत करूँगा। दोस्तों आइए हम लोग देख लेते हैं कि एम एफ हुसैन से एग्जाम में पुटअप होने वाले कौन-कौन से क्वेश्चन थे। रिलेटेड जो पहला क्वेश्चन पुटअप किया गया था कि देवलालीकर से हुसैन ने कहाँ painting की शिक्षा ली थी। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। दोस्तों देवलालीकर जो थे ये प्रसिद्ध एम एफ हुसैन के प्रारंभिक गुरु थे और हुसैन साहब ने देवलाली, देवलालीकर जी से जो शिक्षा ली थी वो इंदौर से ली थे। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो थर्ड हो जाएगा, इंदौर। हमारा अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि मदर टेरेसा सीरीज किसने बनाई। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों। मदर टेरेसा सीरीज जो बनाई थी वो एम एफ हुसैन ने, अर्थात मकबूल फिदा हुसैन साहब ने बनाया था। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो थर्ड हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एम एफ हुसैन का निधन कहाँ हुआ था। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट दोस्तों, अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन आया और तमाम लड़कों को जो नहीं मालूम था उन्होंने गलतियां किया था। आप सभी लोग जानते हैं कि एम एफ हुसैन साहब का जो जन्म होता है वो 17 सितंबर 1915 ईस्वी को भारत में हुआ था और भारत के पंढरपुर महाराष्ट्र में होता है। परंतु इनकी जो मृत्यु होती है 2011 में, इनकी जो मृत्यु होती है वो लंदन में होती है और लंदन में कहाँ, रॉयल ब्रॉम्पटन जो हॉस्पिटल थी वहीं पर इनका निधन हुआ था 2011 में। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो फर्स्ट लंदन हो जाएगा। ध्यान दीजिएगा कि प्रसिद्ध चित्र जमीन का कलाकार हैं। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट दोस्तों, जो जमीन कृति को निर्मित किए थे वो मकबूल फिदा हुसैन ने किया था और उनके प्रसिद्ध कृतियों में से एक मानी जाती है जमीन। ध्यान दीजिएगा, तो राइट आंसर थर्ड हो जाएगा। दोस्तों अगली जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि हुसैन के किस आकृतियों को उनकी पहचान के साथ जोड़ा जाता है। दोस्तों हुसैन साहब जो थे वो घोड़ों को लेकर तमाम ऐसी तमाम हजारों कृतियों को निर्मित किया और इन्हीं कृतियों से रिलेटेड इनको देखा जाता है। तो हुसैन साहब की जिन आकृतियों को उनकी पहचान के साथ जोड़ा जाता है वो था हॉर्स अर्थात घोड़ा। राइट आंसर टू हो जाएगा।
दोस्तों, हमारे अगले जो इम्पोर्टेंट कलाकार हैं वो हैं भारत की प्रसिद्ध महिला कलाकार अंजलि इला मेनन। आइए जानते हैं हम लोग इनसे रिलेटेड तमाम इम्पोर्टेंट क्वेश्चनों को। दोस्तों, इनसे रिलेटेड जो पहला क्वेश्चन है कि अंजलि इला मेनन का जन्म स्थान है, और आप सभी लोग जानते हैं कि अंजलि इला मेनन जो थी ये भारत की प्रसिद्ध आधुनिक महिला कलाकार के रूप में जानी जाती हैं और इनका जो जन्म स्थान है वो पश्चिम बंगाल में हुआ था, ध्यान दीजिएगा। साथ ही साथ आप लोगों को बताना चाहते हैं कि जो अंजलि इला मेनन थी, इन्होंने अपनी जो प्रारंभिक जो कला की शिक्षाएं थी वो बुरनपुर में ही इन्होंने ग्रहण किया। उसके बाद उच्च शिक्षा के लिए ये मुंबई के जे जे स्कूल ऑफ आर्ट में पढ़ाई किया। उसके बाद इन्होंने आगे की पढ़ाई के लिए ये पेरिस चली गई थी। तो आप लोगों के बारे में, इनके बारे में बताया जा चुका है, ध्यान दीजिएगा। दोस्तों, हमारा अगला इम्पोर्टेंट जो क्वेश्चन है अंजलि इला मेनन के ऊपर वो है कि भारत के प्रसिद्ध चित्रकार अपने painting के पीछे अंगूठे का निशान लगाता था, और आप सभी लोगों के समझ चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो आप सभी लोगों को बताना चाहते हैं कि वो भारत के प्रसिद्ध महिला कलाकार जो हैं वो हैं अंजलि इला मेनन, जो कि अपने painting के पीछे अंगूठे का निशान लगाती थी। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग ध्यान दीजिएगा। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो थर्ड हो जाएगा। हमारा अगला जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है अंजलि इला मेनन के ऊपर वो है कि प्रसिद्ध कृति द फीमेल हेड किसकी है। दोस्तों, अंजलि इला मेनन की ये बहुत ही फेमस कृति है द फीमेल हेड, ध्यान दीजिएगा। तो इसका राइट आंसर फर्स्ट हो जाएगा। हमारा अगला जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है कि अंजलि इला मेनन को पद्मश्री पुरस्कार से भारत के द्वारा कब नवाजा गया था। तो दोस्तों, अंजलि इला मेनन को पद्मश्री पुरस्कार से जब नवाजा गया वो समय जो था वो 2000 का समय था, अर्थात 2000 में अंजलि इला मेनन को पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। तो राइट आंसर 2 हो जाएगा। आइए देखते हैं हम लोग अगले इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को। दोस्तों, अगला इम्पोर्टेंट जो क्वेश्चन है कि कालिदास सम्मान कब दिया गया था। सर्वप्रथम आप लोग ध्यान दीजिएगा कि कालिदास सम्मान जो है वो महाराष्ट्र सॉरी मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा कालिदास सम्मान प्रदान किया जाता है कला के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने वाले कलाकारों को। तो दोस्तों, कालिदास सम्मान जो मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा प्रदान किया गया था वो भारत की प्रसिद्ध महिला कलाकार अंजलि इला मेनन थी और इनको यह पुरस्कार जो था वो वर्ष 2018 में मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा दिया गया था। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो टू हो जाएगा, 2018। तो आप लोग ध्यान दीजिएगा। तो दोस्तों आज के इस टॉपिक में मैंने तमाम इम्पॉर्टेंट उन क्वेश्चनों को समाहित किया है जो कि आप लोगों के NET exam, TGT, PGT, KVS आदि एग्जामों में ये क्वेश्चन पुटअप किए गए हैं। आप लोग इन क्वेश्चनों को केयरफुली लर्न करिएगा और किसी भी क्वेश्चन में आप लोगों को शेयर करिए। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और जो भी दोस्त इस चैनल पर पहली बार वॉच कर रहे हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। हम लोग मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू दोस्तों।